नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Factual Report में। दोस्तों, भारत में ट्रेन की शुरुआत सन अठारह में हुई थी, लेकिन देश की पहली AC ट्रेन सन 1934 में शुरू की गई। इस ट्रेन का नाम फ्रंटियर मेल था। ये ट्रेन उस समय बॉम्बे से अफगानिस्तान के बॉर्डर पेशावर तक चलती थी। लेकिन क्या आप जानते हैं उस वक्त बिना AC के कोचों को कैसे ठंडा किया जाता था? इस ट्रेन में खाने से लेकर मनोरंजन तक की सहूलियत थी। तो दोस्तों, बड़ा ही दिलचस्प है इसका इतिहास, तो आइए जानते हैं। जब AC ट्रेन शुरू की गई तब भारत में एयर कंडीशनर नहीं थे। पंजाब मेल नाम की ट्रेन में एसी कोच जोड़ दिया गया था, जो सन 1928 में शुरू की गई। फिर 1934 में इसका नाम बदलकर फ्रंटियर मेल कर दिया गया। इस ट्रेन में एसी कोच जोड़ दिए गए थे। वहीं कोच को ठंडा करने के लिए आधुनिक उपकरणों की बजाय बर्फ की सिल्लियों का प्रयोग किया जाता था। एसी कोच के नीचे काफ़ी मात्रा में बर्फ रखा जाता था, साथ ही पंखे लगाए जाते थे, जिसकी मदद से एसी कोच को ठंडा किया जाता था। लेकिन बर्फ से ट्रेन के डब्बे को ठंडा करना आसान नहीं था। बार-बार बर्फ की सिल्लियां भरनी पड़ती थी। हर नए रेलवे स्टेशन पर पहुंचने पर कर्मचारी उसे चेक करते थे। इसके लिए एक अलग से स्टाफ रहता था। कोच में टेम्परेचर को नियंत्रित करने के लिए ब्लोअर लगाए जाते थे, जो बैटरी से चलते थे। शुरुआत में इस ट्रेन में छः बोगियां होती थी, तब इसमें लगभग 450 लोग सफ़र कर सकते थे। उस दौरान first and second class coach भी होते थे। यात्रियों की सहूलियत के लिए उन्हें खाना, न्यूज़पेपर, बुक्स और ताश के पत्ते तक मनोरंजन के लिए दिए जाते थे। दोस्तों, यह ट्रेन कभी लेट न होने की वजह से भी जानी जाती थी। एसी कोच के साथ शुरू होने के 11 महीने तक यह ट्रेन लेट हुई तो सरकार ने ट्रेन ड्राइवर को नोटिस भेजकर जवाब तलब किया था। इस ट्रेन में ब्रिटिश अधिकारी से लेकर स्वतंत्रता सेनानी भी सफर करते थे। यह ट्रेन मुंबई से पेशावर तक चलती थी, जो दिल्ली, पंजाब और लाहौर के रास्ते होते हुए पेशावर पहुंचती थी। इसे अपना सफ़र पूरा करने में लगभग बहत्तर घंटे लगते थे। इस ऐतिहासिक ट्रेन में नेताजी सुभाष चंद्र बोस से लेकर महात्मा गांधी जी ने भी सफ़र किया था। आज़ादी के बाद ये ट्रेन मुंबई से अमृतसर तक चलने लगी। सन उन्नीस सौ छियानवे में इसका नाम एक बार फिर से बदलकर गोल्डन टेम्पल मेल कर दिया गया था। इस ट्रेन को लंदन के अखबार द टाइम्स में भी बेस्ट ट्रेन का खिताब दिया गया था। तो दोस्तों, यह थे कुछ AC ट्रेन से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।